चतिसगर में भाजपा उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी होने के बाद असंतोष के सुर सुनाई देने लगे हैं दरसल दंतिवाडा विधानसभा सीट को लेकर बगावती तेवर देखने को मिले हैं दंतिवाडा विधानसभा सीट से पूर विधायक भीमा मंडावी की पतनी ओजस्वी मंडावी दावेदारी कर रही थी लेकिन उनका टिकट काट कर चैतराम को दे दिया गया इससे नारासपुर विधायक स्वर्गी भीमा मंडावी की बेटी दीपा मंडावी ने इंटरनेट मीडिया पर भडास निकाली है दीपा मंडावी ने इंटरनेट मीडिया में जारी किये गए वीडियो में कहा कि मेरे पिता भाजपा के लिए अपना बलिदान दे चुके हैं पिता की मौत के बाद मा उजस्वी पार्टी में दिरंतर सकरी रही बौजुत इसके पार्टी ने टिकट न दे कर पिता के बलिदानी का अपमान किया है उन्होंने राजनीती में कदम रखा लेकिन आज भी मेरे परिवार के हर सदस्य में इस पार्टी को लेकर वही सम्मान है जो मेरे पापा के अंदर थी मेरे पापा ने इस पार्टी के लिए अपनी जान दे दी उनके जाने के बाद हमें अपने कल का पता नहीं था फिर भी हमारी मम्मे ने हमें संभाला और इस पार्टी में मेरे पापा की जगा लिए उसी सिध्धत के साथ जो मेरे पापा के अंदर थी हमारे दंतेवडा के जनता के लिए और हमारी भाजपा पार्टी के लिए क्या मेरे पापा के बलिदान की कोई कीमत नहीं है आप सबी पार्टी वालों के सामने क्या मेरे पापा से कोई कमी रह गई जबकि आज भी जनता सिर्फ मेरे पापा को चाहती है और मेरे पापा के इसी अधियूरे कार्य को और उनके सपने को पूरा करने के लिए मेरी मम्मी पार्टी में आई थी राजीती में उन्होंने कदम रखा था और मैं आज अभी हमारे पार्टी के सभी कारे करता हूँ एवं ने तांस से यह पूछना चाहती हूँ मुझे मेरे इस सारे सवालों का जवाब चाहिए कि आप लोगों हमारे साथ ऐसा क्यूं किया